नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRINCE EDUCATION POINT पर। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NTA NEET UG के एडमिट कार्ड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, NTA NEET UG का एडमिट कार्ड आप सभी को किस प्रकार से डाउनलोड करना है इसी के बारे में आप सभी को बताने वाला हूँ, जो कि आपको मोबाइल फ़ोन से एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना होगा इसके बारे में आप सभी के लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। देखिए, आप अपने मोबाइल फ़ोन से अगर एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसी इन सभी स्टेप को फॉलो करने के बाद अपना एडमिट कार्ड आप आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो आप सभी के लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है, वीडियो के साथ अंत तक बनी रहेगा। और दोस्तों, अगर आप इसी तरह की वीडियो पहले पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे आना होगा। यहाँ पे आने के लिए आपको क्या करना है, देखिए एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एक लिंक मिलेगा। उस लिंक पर आप जैसे क्लिक करेंगे आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही आप उस लिंक पे करेंगे इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहाँ पे जो कि आपके बेसिक सी डिटेल आपकी मांगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं log in through admission application number and आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दे रखी है। तो सबसे पहले आपको जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है वो आपको एप्लीकेशन नंबर अपना फिल करना होगा। और देखिए जो भी कैंडिडेट की डिटेल है, जैसे कि आपकी मैं कैंडिडेट की एक डिटेल है जैसे कि मैं फिल करता हूँ, ऐसे ही आपको भी फिल करनी है। मान लो किसी कैंडिडेट की डेट डी ओ भी इतनी है, ठीक है, ऐसे ही आपको भी अपनी डी ओ भी फिल करनी है जो कि यहाँ पे दे रखी है। ठीक है, यहाँ पे जो डी ओ बी दे रखी है ऐसे मैंने फिल किया, ऐसे ही आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो अपना सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड यहाँ पे दे रखा है ये आपको इस वाले कॉलम में आपको फिल करना होगा, ये जो कॉलम दे रखा है, ठीक है, इस वाले में फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए देखिए कैंडिडेट की डिटेल्स है उसको हम फिल कर लेते हैं, एप्लीकेशन नंबर को, फिर आप सभी के सामने आते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं, मैंने कैंडिडेट की देखिए आपका roll number sorry application number था वो फिल कर लिया। उसके बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ थी वो फिल कर ली है। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड दे रखा था वो यहाँ पे फिल कर लिया। और अब हमको करना कुछ नहीं है, सिंपली हमको क्या करना है, सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना होगा। चलिए देखिएगा, हम सबमिट वाले बटन पर जैसे क्लिक करते हैं आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो देखिए एक इंटरफेस खुलेगा जिसमें कि आपकी कोई बेसिक मतलब कोविड नाइन्टीन के इंस्ट्रक्शंस के लिए दे रखे होते हैं, उसमें उसमें आपको फिल करना होता है कफ आपको है या नहीं, तो आपको उन पर किसी पर भी टिक नहीं करना होगा। वहाँ पे एक आपका कहाँ कहाँ से अपने कोविड नाइन्टीन के संपर्क में आए हैं तो सभी ऑप्शंस पे नो करना होगा। केवल एक ऑप्शन होगा जो कि सेकंड लास्ट वाला ऑप्शन है, वहाँ पे आपको यस करना होगा, बाकी सभी ऑप्शंस पे आपको नो करना होगा। ठीक है, वो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो एक बार एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद आप दोबारा से नहीं कर पाएंगे आप उसको। ठीक है, एक बार डिक्लेरेशन के लिए बोलता है, अंडरटेकिंग के लिए बोलता है, उसके बाद दोबारा नहीं बोलेगा, क्योंकि मैं कर चुका हूँ, इस वजह से आपको दोबारा एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद देखिए आप अपना सबमिट कर देंगे। उसके बाद आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुल के आएगा जो कि आप ये देख सकते हैं। डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ रहा है आप सभी के सामने ये वाला। उसके बाद हमको इस वाले एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, डाउनलोड एडमिट कार्ड वाले पे।
जैसे ही देखिएगा मैं डाउनलोड एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो देखिएगा आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाता है, जो कि आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। कैंडिडेट की डिटेल्स वगैरह सब कुछ दे रखी होती है, क्या नाम है, कहाँ पे एग्जाम सेंटर है, क्या शिफ्ट है, टाइमिंग वगैरह, रिपोर्टिंग टाइम। अब देखिए ऊपर कैंडिडेट की डिटेल्स दे रखी होगी। यहाँ पे देखिए इनने क्वेश्चन बुकलेट्स का जो लैंग्वेज है वो यहाँ पे क्या चुना है आपका मीडियम, मीडियम जो चुना है आपका हिंदी चुना है। और देखिए इनके एग्जाम की बात करें, इनका संडे को एग्जाम है twelve of September two thousand twenty one को। अब टाइमिंग की बात करें, देखिए इनका रिपोर्टिंग टाइम भी यहाँ पे दे रखा है। देखिए रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पे दे रखा है इनका इलेवन ए एम का, और देखिए क्लोजिंग टाइम दे रखा है कितना, वन थर्टी पी एम का। ठीक है दोस्तों, तो आगे बात करते हैं इनका एग्जाम टेस्ट टाइमिंग की बात करें तो इनका दो बजे से लेकर पाँच बजे तक एग्जाम होने वाला है। यहाँ पे कहाँ पे इनका एग्जाम होगा वो भी यहाँ पे एग्जाम सेंटर की डिटेल्स दे रखी है। ठीक है दोस्तों, तो इस टाइप से ही आपको भी चेक कर लेना है भाई। और यहाँ पे देखिए आपकी अंडरटेकिंग के लिए यानी कि बोलता है कुछ, आ, यहाँ पे देख सकते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन भी बोल सकते हैं इसको हम। ठीक है, इसमें अंडरटेकिंग के लिए बोलता है कि आपको कफ है या नहीं। देखिए इनमें से आपको अगर कुछ है तो यस करेंगे, वरना मेरे हिसाब से तो सभी कैंडिडेट नो ही करें। ठीक है, सभी कैंडिडेट को नो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, यस पे कोई क्लिक ना करे। ठीक है भाई, इस चीज़ का आपको बेसिक ध्यान रखना होगा, यहाँ पे कोई भी टिक नहीं करना, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, जो कि आपने पहले अपनी एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले ही आपको इंस्ट्रक्शंस देता है, सेम टू सेम आपको भी ऐसे ही फिल करने हैं। ठीक है, ये सभी चीज़ें आपको फिल करनी है। साथ ही यहाँ पे देखिए आपको दे रखा है कि आपने अपना सेंट कहाँ से अब सेंटर पहुँच, मान लो किसी का यूपी में है, मतलब यूपी में मान लो अलीगढ़ में है, तो आप कहाँ यूपी में अलीगढ़ में कहाँ कहाँ से आए हैं आप अलीगढ़ में। ठीक है, तो ऐसे ही आपको भी चेक करना है, जैसे कोई दिल्ली गया है और यूपी का बंदा है तो वो अपना एड्रेस कहाँ कहाँ से किस किस सिटी में पहुँचा है, तो उन सभी सिटीज़ का फिल करना होगा, नाम कहाँ कहाँ से आपने ट्रेवल किया है, मीन्स कहने का मतलब ये है। ठीक है, उन सिटी का नाम आपको डालना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या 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 डिटेल दे रखी है, candidate photo, same photo application, जो एप्लीकेशन में फ़ोटो दे रखी है वो फ़ोटो आपको पेस्ट करनी होगी। साथ ही कैंडिडेट का थंब यहाँ पे लेफ्ट थंब लगाना होगा जो भी है मेल कैंडिडेट के लिए। आगे बात करते हैं, देखिएगा आपके पे candidate parent signature, candidate parent के सिग्नेचर आपको यहाँ पे कराने होंगे। साथ ही आप नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे आपके लिए four by six, four by six का कलर फोटोग्राफ आपको यहाँ पे पेस्ट करना होगा, जो कि यहाँ पे दे रखा है। ठीक है, बाकी आपकी डिटेल्स यहाँ पे दे रखी है। टू पेज आपको यानी कि प्रिंट कराने होंगे, जो कि मैं आपको पहले बता रहा हूँ। ठीक है, दो स्टार्टिंग के दो पेज हैं जो आपको प्रिंट कराने, बाकी और कोई पेज आपको प्रिंट नहीं कराना। नीचे आपके सेल्फ डिक्लेरेशन और अंडर ये कोविड नाइन्टीन इंस्ट्रक्शंस और जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं। बाकी आपको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर आएंगे डाउनलोड का एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे जैसे ही देखिएगा हम क्लिक करते हैं तो आपका डाउनलोड हो जाता है। देखिए परसेंटेज भी यहाँ पे मेंशन कर रहा है कि कितना परसेंट आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुका है। तो देखिए हंड्रेड परसेंट हमारा मोबाइल एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड के लिए बोल रहा है, हम इसको डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ऊपर देख सकते हैं आपका डाउनलोड होके आ चुका है, देख सकते हैं भाई। ठीक है, यहाँ पे उस उस वाले ऑप्शन पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका ये ओपन होके आ जाता है।
ठीक है। ये आपका एडमिट कार्ड भी प्रिंट आप ऐसे ही करा लेंगे, पीडीएफ आपका बन के आ जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए चार पेज दे रखे हैं, जो कि आपके स्टार्टिंग के दो पेज आपको प्रिंट कराने होंगे। बाकी जो लास्ट जो पेज हैं, दो पेज जो दे रखे हैं, लास्ट एंड सेकंड लास्ट जो पेज दे रखा है वो आपके इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के लिए हैं, आप उनको पढ़ सकते हैं, मोबाइल फ़ोन में ही पढ़ सकते हैं या फिर प्रिंट करा के भी पढ़ सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वैसे कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैंने आपको कंप्लीट डिटेल बता दी है दोस्तों, आई होप मैं आपको पूरी तरह से समझा पाया हूँ और एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना होगा, साथ ही आपके कुछ जनरल सी जानकारी थी वो भी मैंने आपको दे दी है। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आपसे कहना चाहूँगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो आपसे कहना चाहूँगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में, कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस जरूर करिएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। सब्सक्राइब करें बिना बिल्कुल ना जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें। मिलते हैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।